नमस्ते, आपने पश्चिमी समाज के अंदर आर्ष्टू और सुकुरात का नाम तो सुना ही होगा आर्ष्टू और सुकुरात पूरे पश्चिम सब्भेता के सबसे ज्यानी और बड़े दार्शनिक थे पर क्या आप जानते हो कि इनकी महिलाओं के परती क्या सोचती इनका मानना था कि महिलाओं के अंदर ना तो आत्मा होती है और ना ही उनको पीडा होती है बलकि वो तो तुर्शी और मेज के समान एक निरजी वस्तू है जिसका सिर्फ और सिर्फ उपभोग किया जाना चाहिए आर्स्तू और सुकरात को पूरे पश्चिमी समाज के अंदर सबसे बड़ा और महान दार्शनिकों में गिना जाता है सोचो जिनके इतने बड़े ग्यानी लोगों की ये सोच थी तो सोचो पश्चिमी समाज आज से हजारों साल पहले कैसा रहा होगा पश्चिमी समाज के अंदर महिलाओं को सिर्फ और सिर्फ भोग की वस्तु समझा जाता है और तो और आज भी पश्चिमी समाज इनकी सोच से बहार नहीं आया है वहाँ पर महिलाओं को भोगा जाता है, काम लिया जाता है और उन्हें छोड़ दिया जाता है बट हमारे बामपंति और बुद्धी जी भी कहते हैं कि जितनी सब्तेंदरता पस्चिमी समाज में महिलाओं को मिली है ऐसी कहीं भी नहीं मिली है अगर महिलाओं को बदन दिखाना सब्तेंतरता है तो मैं मानता हूँ कि मेरी देश की महिलाओं तो देवी है और वो देवी ही है क्योंकि हमारे देश में महिलाओं को दो जर्दा दिया जाता है वो कहीं और किसी देश में नहीं दिया जाता है हमारे देश में महिलाओं को देवी समझा जाता है देवी मींस भगवान का दर्जा दिया जाता है आपको पता है कि हमारे भगवान हमारे इश्वर कृष्ण जी को भी देव की नंदन बोला जाता था और तो और पांडवों को भी कुंती पुत्र के नाम से जाना जाता था वो तो भला हो इन मुगलों का और इन अंग्रेजों का जिनों ने पूरे का पूरा हमारा इप्धिहास चेंज कर दिया और हमको सिस्त्रियों के ब्रोध दिखा दिया गया जबकि पूरे का पूरा पश्चिमी समाज सदा से स्त्रियों के ब्रोध रहा है और वो स्त्रियों को ना तो को यदिकार देते थे और नहां आज भी उने को यदिकार दिया गया है वो तो भला हो इंडेस्टिलाइजेशन का, कैपिटलाइजेशन का कि जो पस्चिमी सब्वैता के अंदर आया और महिलाओं को कुछ अधिकार मिले वरना वहाँ पर तो महिलाओं को बोलने का अधिकार भी नहीं था तो ऐसी है मेरी भागती संस्क्रिप्त जैंड जैंड जैंबार